बहुत ही जल्द फ्लिपकार्ट के ऊपर और अमेजन के ऊपर सेल स्टार्ट होने वाला है। अगर आप प्लानिंग कर रहे हो एक नया स्मार्टफोन परचेस करने के लिए, अगर आपका बजट है इलेवन थाउजेंड रुपीज़ लेकर ट्वेल्व थाउजेंड रुपीज़ के आसपास में, तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि आज इस वीडियो में आप लोगों के साथ शेयर करूंगा ऐसे टॉप फाइव स्मार्टफोन जो आता है अंडर ट्वेल्व थाउजेंड रुपीज़ में। और मेरे लिस्ट में जो सारे स्मार्टफोन रहने वाला है, सभी स्मार्टफोन का रैम आपको ज़्यादा देखने को मिल जाएगा, बैटरी भी ज़्यादा रहने वाला है, कैमरा भी अच्छा है, उसी के साथ अच्छा डिस्प्ले के साथ आ रहा है, क्योंकि सुपर एमोलेड डिस्प्ले के साथ भी आ रहा है और फाइव जी स्मार्टफोन तो रहने वाला है। मेरे लिस्ट में पहला जो स्मार्टफोन रहने वाला है वह है इन्फिनिक्स की तरफ से इन्फिनिक्स नोट ट्वेल्व। ये जो स्मार्टफोन आता है four G B sixty four G वाला वेरिएंट के साथ इलेवन थाउजेंड रुपीज़ में, और इलेवन थाउजेंड रुपीज़ में बहुत ही बढ़िया सा स्पेसिफिकेशन ऑफर कर रहा है। अगर मैं बात करूं स्मार्टफोन का डिस्प्ले के बारे में, जो स्मार्टफोन आता है six point seven inch full H D plus AMOLED display के साथ, वो भी आता है इलेवन थाउजेंड रुपीज़ में। उसी के साथ साथ ये जो स्मार्टफोन होने वाला है गेमिंग स्मार्टफोन, क्योंकि ये जो स्मार्टफोन आता है मीडियाटेक की तरफ से जी एटी एट चिपसेट के साथ, और स्मार्टफोन के पीछे की तरफ रहने वाला ट्रिपल कैमरा सेटअप, प्राइमरी जो सेंसर है फिफ्टी मेगापिक्सल, टू टू करके दो सेंसर रहने वाला है। सेल्फी कैमरा जो रहने वाला है sixteen megapixel, five thousand M H battery के साथ आता है और उसको चार्ज करने के लिए इनबॉक्स आता है थर्टी थ्री वाट का एडेप्टर। क्योंकि अगर आपका बजट है इलेवन थाउजेंड रुपीज तो आप स्मार्टफोन की तरफ जरूर देख सकते हो, स्मार्टफोन बढ़िया सा स्पेसिफिकेशन के साथ आ रहा है। अगर मैं बात करूं मेरे लिस्ट का सेकंड स्मार्टफोन के बारे में, अगर आपको चाहिए एक ऐसा स्मार्टफोन जिसके अंदर डिस्प्ले बढ़िया मिले, उसी के साथ साथ आप थोड़ा बहुत गेम खेलना चाहते हो, तो आपके लिए जो स्मार्टफोन है मस्त रहने वाला है, जिसका नाम रहने वाला है Samsung Galaxy F twenty two. Four G B sixty four G वाला वेरिएंट का जो प्राइस रखा है eleven thousand four hundred ninety nine rupees. Smartphone का जो डिस्प्ले रहने वाला है six point four inch H D plus super AMOLED panel यहाँ पर रहने वाला है। उसी के साथ स्मार्टफोन का जो चिपसेट रहने वाला है मीडियाटेक की तरफ से जी एटी, जो कि गेमिंग चिपसेट है। आप बहुत ही आराम से स्मार्टफोन के अंदर बीजीएमआई गेम और फ्री फायर को खेल पाओगे। उसी के साथ ये जो स्मार्टफोन आता है पीछे की तरफ क्वाड कैमरा सेटअप के साथ, प्राइमरी जो सेंसर रहने वाला है फोर्टी एट मेगापिक्सल, उसी के साथ एट और टू टू करके दो सेंसर रहने वाला है। स्मार्टफोन का जो सेल्फी कैमरा रहने वाला है थर्टीन मेगापिक्सल। स्मार्टफोन के अंदर सिक्स थाउजेंड एम एच का बैटरी देखने को मिल जाएगा और फिफ्टीन वाट का एडेप्टर को सपोर्ट भी करता है। क्योंकि अगर आप सैमसंग के लवर्स हो, अगर आपका बजट है इलेवन थाउजेंड रुपीज लेकर ट्वेल्व थाउजेंड रुपीज के आसपास में, तो आप जरूर स्मार्टफोन की तरफ देख सकते हो। मेरे लिस्ट में जो थर्ड नंबर स्मार्टफोन रहने वाला है, जिसको चाहिए ज्यादा एम एच की बैटरी, क्योंकि एक स्मार्टफोन का बैटरी बैकअप लगभग दो दिन तक चले, जिसका नाम रहने वाला है Tecno Pova three. Four G B sixty four G वाला वेरिएंट का जो प्राइस है वो है twelve thousand rupees. Twelve thousand rupees के अंदर कमाल की स्पेसिफिकेशन ऑफर कर रहा है। डिस्प्ले का जो साइज रहने वाला है six point nine inch full H D plus I P S L C D panel के साथ आता है और यहाँ पर रहने वाला है नाइनटी हर्ट्ज का स्मूथ रिफ्रेश रेट। स्मार्टफोन के अंदर गेमिंग चिपसेट रहने वाला है जो आता है मीडियाटेक की तरफ से जी एटी एट चिपसेट, जो कि ऑक्टा कोर चिपसेट है और अच्छा परफॉर्मेंस भी निकाल कर देता है। स्मार्टफोन के पीछे की तरफ ट्रिपल कैमरा सेटअप है, fifty megapixel primary sensor, उसी के साथ टू टू करके दो सेंसर रहने वाला है और सेल्फी कैमरा आता है एट मेगापिक्सल के साथ। और स्मार्टफोन का जो सबसे बड़ा हाईलाइटेड फीचर्स रहने वाला है सेवन थाउजेंड एमएच का बैटरी और इनबॉक्स आता है थर्टी थ्री वाट का एडेप्टर के साथ। इनकी ये जो स्मार्टफोन है अंडर ट्वेल्व थाउजेंड रुपीज में ऑलराउंडर स्मार्टफोन होने वाला है। गेमिंग के लिए अच्छा है, डिस्प्ले के लिए अच्छा है, उसी के साथ प्रोसेसर वगैरह और सब कुछ जो स्मार्टफोन के अंदर आपको अच्छा देखने को मिल जाएगा। मेरे लिस्ट में जो चौथा नंबर स्मार्टफोन रहने वाला है, जिसको चाहिए ज्यादा रैम, उसी के साथ अच्छा सेल्फी कैमरा वाला स्मार्टफोन, तो उसके लिए जो स्मार्टफोन है सबसे अच्छा रहने वाला है, जिसका नाम रहने वाला है Tecno Camon 19 Neo। Six G B one twenty eight G वाला वेरिएंट का जो प्राइस है twelve thousand four hundred ninety nine rupees. हाँ, प्राइस थोड़ा सा ज्यादा है, अगर आप पाँच सौ रुपये दे सकते हो तो आपके लिए जो स्मार्टफोन है सबसे अच्छा रहने वाला है। जैसे कि स्मार्टफोन का जो डिस्प्ले रहने वाला है six point eight inch full H D plus I P S L C D panel के साथ स्मार्टफोन आता है। उसी के साथ स्मार्टफोन में रहने वाला है गेमिंग चिपसेट मीडियाटेक का जी एटी फाइव और यहाँ पर मिल जाएगा six G B one twenty eight G वाला वेरिएंट। स्मार्टफोन के पीछे की तरफ है triple camera setup, forty eight megapixel primary sensor, two two करके दो सेंसर रहने वाला है। स्मार्टफोन का जो सबसे बड़ा हाईलाइटेड फीचर्स रहने वाला है इसका सेल्फी कैमरा जो है थर्टी टू मेगापिक्सल। जो स्मार्टफोन आता है फाइव थाउजेंड एमएच बैटरी के साथ और इनबॉक्स आता है एटीन वाट का एडेप्टर के साथ। जिसको चाहिए ज्यादा रैम उसी के साथ अच्छा सेल्फी कैमरा वाला स्मार्टफोन, तब स्मार्टफोन की तरफ देख सकते हो। मेरे लिस्ट में फिफ्थ नंबर जो स्मार्टफोन रहने वाला है एक फाइव जी स्मार्टफोन, फाइव जी के साथ साथ अच्छा स्पेसिफिकेशन भी ऑफर कर रहा है, जिसका नाम रहने वाला है Poco M four five G. Four G B sixty four G वाला वेरिएंट का जो प्राइस है ट्वेल्व थाउजेंड रुपीज और ट्वेल्व थाउजेंड रुपीज में जो स्मार्टफोन आ रहा है six point five eight inch full H D plus I P S L C D panel के साथ, उसी के साथ यहाँ पर रहने वाला है नाइनटी हर्ट्ज का स्मूथ रिफ्रेश रेट। स्मार्टफोन के अंदर जो चिपसेट रहने वाला है मीडियाटेक डायमेंसिटी की तरफ से सेवन हंड्रेड चिपसेट, जिसके अंदर आप बहुत ही आसानी से गेम खेल पाओगे। स्मार्टफोन के पीछे की तरफ है dual camera setup fifty plus two megapixel और इसका जो सेल्फी कैमरा रहने वाला है एट मेगापिक्सल। स्मार्टफोन के अंदर है side mount fingerprint sensor, five thousand M H battery के साथ आता है और इनबॉक्स आता है एटीन वाट का एडेप्टर के साथ। और ये जो स्मार्टफोन होने वाला है एक five G smartphone seven bands five G के साथ आता है। तो ये तो था टॉप फाइव स्मार्टफोन जो आता है अंडर ट्वेल्व थाउजेंड रुपीज में। तो आपको कौन सा स्मार्टफोन अच्छा लगा है आप मुझे Comment में जरूर बता सकते हो। ऐसे भी सभी स्मार्टफोन का प्राइस मैंने विदाउट बैंक ऑफर में बताया। अगर आपके पास क्रेडिट कार्ड वगैरह रहेगा तो सभी स्मार्टफोन के अंदर कुछ ना कुछ डिस्काउंट मिलने वाला है। एट लास्ट वन थाउजेंड रुपीज का आपको डिस्काउंट मिल जाएगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगता है तो एक लाइक करना, उसी के साथ चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब।